हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया। आज मैं आप लोगों के सामने एक नई कहानी लेकर के आया हूँ, जो कि सेकेंड वर्ल्ड वार से संबंधित है। उस समय हम लोग अंग्रेज़ों के ग़ुलाम थे और उसी दौरान हम लोग अंग्रेज़ों की तरफ़ से ही युद्ध में भाग लेते थे। तो ये सेकेंड वर्ल्ड वार की कहानी है जब जापान और ब्रिटिश इंडियन आर्मी के बीच हुए युद्ध की। जापान में जापानी सेना ने एक द्वीप पर पहले से कब्जा कर रखा था, जिसका नाम था म्यांमार के अंदर ही वो द्वीप पड़ता है रामरी द्वीप। उस द्वीप पर ही एक ऐसा स्थान था जहाँ पर आठ मील का दलदल था और उस आठ मील का दलदल में ढेरों सारे मगरमच्छ रहते थे। माना जाता है कि एशिया के सबसे बड़े मगरमच्छ या बहुत भयानक मगरमच्छ वहीं पास रहा करते थे। और अब तक की मगरमच्छों के द्वारा मनुष्य पर किया गया हमला यह सबसे बड़ा हमला है, जो कि इतनी भारी संख्या में मनुष्यों का या नरसंहार हुआ तथा मारे गए, सैनिक मारे गए। होता ये है, ये सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान एक रामरी द्वीप जब होता है यहाँ म्यांमार में तो उस पर ब्रिटिश इंडियन आर्मी अपना एयरबेस बनाना चाहती है और एयरबेस बनाने के लिए उस पर हमला करती है। उस पर जापानियों का पहले से कब्जा होता है तथा जब ब्रिटिश इंडियन आर्मी और जापान के बीच युद्ध हो रहा होता है, तब जापानी सेना की एक टुकड़ी अपने दल से अलग हो जाती है। अलग हो जाती है और जापानियों का साफ़ निर्देश था कि भले ही कुछ हो जाए, हमको सरेंडर नहीं करना है। युद्ध के मैदान से भले ही कैसे भी करके जान बचानी है या छुप करके हमला करना है, लेकिन सरेंडर नहीं करना, साफ़ निर्देश होता है उनका ये। और वो लोग ऐसा करने के लिए अपने मन को प्रेरित भी करते हैं तथा युद्ध लड़ते हैं, बहुत अच्छी तरीके से युद्ध लड़ते हैं। लेकिन होता क्या, जब वो टुकड़ी अपनी अलग हो चुकी होती है तो इधर ब्रिटिश इंडियन आर्मी उसके पीछे पीछे और वो आगे आगे, वो भागते भागते एक दलदल के बीच में पहुँचती है। दलदल के साइड से होते हुए दूसरी तरफ़ ब्रिटिश इंडियन आर्मी और उनको साफ़ निर्देश दिया जाता है कि आप लोग अपने आप को सरेंडर करा दीजिए तथा या तो मारे जाओगे। उन लोगों का जो जापानी सेना होती है, वह लोग सरेंडर करने के मूड में नहीं होते हैं। वह सोचते हैं कि अगर इनसे फाइट करेंगे, लड़ेंगे सामने सामने तो मौत तो निश्चित है। लेकिन एक उनका जो कप्तान होता है, वह निर्णय लेता है कि ऐसा करते हैं, इस दलदल को पार करने की कोशिश करते हैं, हो ना हो हमारी जान ही बच जाएगी। तो इधर गोलियाँ चल रही बराबर और आगे ये लोग धीरे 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 करके दलदल के पास पहुँच जाते हैं। दलदल के पास पहुँचने पर इनको दलदल के बारे में जानकारी ज़्यादा नहीं होती है। उधर दूसरी तरफ़ ब्रिटिश इंडियन आर्मी जो होती है, उस दलदल के बारे में पूरी जानकारी रखती है। ये जब जापानी सेना दलदल की, दलदल में उतरती है, ये हज़ार सैनिक उस दलदल में उतरते हैं और उतरने के दौरान कुछ आगे बढ़ने पर ही, जैसा कि आप सबको पता होगा कि पानी में तथा दलदल में अगर कोई भी व्यक्ति या जानवर पानी में उतरता है तो मगरमच्छ को तुरंत आभास हो जाता है। सारे मगरमच्छ अलर्ट हो जाते हैं और यह मनुष्य पर हमले करने के लिए तत्पर रहते हैं। एक एक सैनिक आगे बढ़ता जाता है। ये दिखाई भी नहीं पड़ रहे होते क्योंकि पानी होता है तो शायद ये थोड़ा बहुत अपनी हलचल करें, आसपास दिखा, दिखाई दें या ऊपर नीचे आएँ। उस दलदल में खाली इनकी आँखें दिख रही होती हैं और रात का अंधेरा होता है तथा सांपों से भी सैनिकों का सामना होता है, सांप, बिच्छू और पानी में रहने वाले, दलदल में रहने वाले जीवों से। धीरे धीरे करके एक एक निवाला बनता जा रहा होता है और मगरमच्छ खींचते जाते हैं और आदमी जो सैनिक होते हैं चिल्लाते जाते हैं, लेकिन अंधेरे में कुछ पता नहीं चलता है। अंततः ये काफ़ी दूर आगे तक निकल आते हैं, सोचते ये हैं कि इस दलदल को पार करने के बाद में हमारी जान बच जाएगी और हम आगे फिर बाद में युद्ध करेंगे। लेकिन कुछ सैनिक पीछे वापस घूम जाते हैं, क्योंकि अपने साथी, साथियों के द्वारा देखा गया कि पास में चल रहा है और कोई खींच ले गया, पानी के अंदर चला गया या दलदल में पकड़ लिया, छोड़ नहीं रहा, किसी पैर गया, चिल्ला रहे हैं सब। और इतनी भारी संख्या में वहाँ मगरमच्छ होते कि हमला करते हैं तो ये इनकी मृत्यु होती जाती है। कुछ सैनिक, बीस सैनिक लगभग वापस चले जाते हैं और जो सैनिक बचे हुए आगे बढ़ते जाते हैं वो धीरे धीरे मौत की घाट उतरते जाते हैं। तथा यह अब तक की ऐसी ये कहानी है जो कि गिनीज बुक में रिकॉर्ड है और इसमें हज़ार सैनिकों में से लगभग 980 सैनिक मगरमच्छ, मगरमच्छों के द्वारा मारे जाते हैं। केवल 20 सैनिक बचते हैं, वो भी वह सैनिक जो वापस आ जाते हैं और अपने आप को सरेंडर कर देते हैं। और जितने भी उस दलदल में उतरते हैं उनमें से किसी के भी प्राण नहीं बचते हैं, केवल 20 के जो भी वापस आते हैं। अगर आपको कहानी अच्छी लगती हो तो कमेंट अवश्य करिए तथा लाइक करिए। धन्यवाद।